सदर अस्पताल के प्रसव कक्ष से नवजात की चोरी हुए करीब 30 घंटे बीत गए, परंतु अभी तक कोई सुराग नहीं मिल सका है। स्वजन से लेकर अधिकारी तक बच्चे की खोज कर रहे हैं, परंतु खबर प्रेषण तक नहीं मिल सका है। बता दें कि सदर अस्पताल के प्रसव कक्ष से बुधवार दोपहर को नवजात की चोरी हो गई। चोरी के बाद प्रसव कक्ष में अफरा तफरी मच गई। हुआ यूं कि रफीगंज थाना के बीबीपुर गांव निवासी दिनेश चंद्रवंशी की पत्नी शिरांती देवी का बुधवार दोपहर बारह बजकर सात मिनट पर प्रसव हुआ। प्रसव में पुत्र जन्म लिया था। नर्स के द्वारा बीसीजी का टीका देने के बाद नवजात को मां के हवाले सुपुर्द कर दिया। कुछ देर बाद एक महिला आशा बनकर पहुंची। शिरांती से बताया कि मैं आशा हूं, आप अपना बच्चा दीजिए, बीसीजी का टीका दिलवाना है। श्रांति ने महिला को बताया कि बच्चे को बीसीजी का टीका दिया जा चुका है। महिला ने बताया कि एक और टीका देना है। श्रांति ने अपने पुत्र को महिला को दे दिया। कुछ देर बाद जब तक महिला ने बच्चे को नहीं लाई, तब श्रांति और एवं उसके स्वजन बच्चा को खोजने लगे, परंतु कहीं पता नहीं चल सका। प्रसव कक्ष की इंचार्ज सुलेखा ने बताया कि श्रांति की गोद से महिला बच्चे को लेकर बाहर चली गई। अपना बच्चा को अनजान व्यक्ति के हाथों में नहीं देना है, परंतु महिला कैसे दे दी या कहा नहीं जा सकता है। बता दें कि यह पहली घटना नहीं है। 12 दिसंबर को नर्स कंचन कुमारी का कक्ष से ही पर्स चोरी हो गया था। पर्स में पाँच हजार रुपया एवं पंद्रह हजार का मोबाइल समेत कई कागजात एवं उपयोगी सामान थे। काफी खोजबीन हुआ था, परंतु नहीं मिला। एक महिला पहले बच्चों के बीच अदला बदली हो गई थी। मामला थाना तक पहुंचा। थाना के द्वारा समझौता कराकर मामले को बच्चे को अपनी अपनी मां के हवाले सुपुर्द कराते हुए शांत कराया गया। प्रसव कक्ष की इंचार्ज सुलेखा ने बताया कि श्रांति की गोद से महिला बच्चे को लेकर बाहर चली गई। परिसर स्थित प्रसव कक्ष में भीड़ लगी रहती है। यहाँ कोई रोकने टोकने वाला नहीं है। एक मरीज के साथ उसके आठ से दस स्वजन कक्ष के अंदर जमे रहते हैं। स्थिति यह होती है कि भीड़ लगी रहती है। अगर गार्ड मना करता है तो उनके साथ स्वजन झगड़ा करने को तैयार हो जाते हैं। अस्पताल का बदहाल व्यवस्था दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है। खबर प्रेषण तक प्रसूति महिला का नवजात बच्चा नहीं मिला था। नगर थाना अध्यक्ष अंजनी कुमार ने बताया कि मामले को संज्ञान में लिया गया है। नवजात चोरी की जानकारी मिलने के बाद हम सभी वहां गए थे। महिला से बातचीत की गई है। थाना में लिखित आवेदन कार्रवाई के लिए मांगा गया है, परंतु अभी तक नहीं मिल सका है। आवेदन मिलने के साथ ही कार्रवाई की जाएगी।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें।